हेलो एविवन वेलकम बैक टो माई चैनल कीप सिंपल लिव बैटर आज मैं अपनी इस वीडियो में बताने जा रही हूं इंस्टेंट मॉर्निंग ब्रिक फास्ट जो की काफी टेस्टी एंड हेल्दी होता है अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज मेरी इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें अड मेरी चैनल कीप सिंपल लिव बैटर को सबस्क्राइब करें सो विदाउट एनी डिले लेट्स केट स्टारड़ चलिए शुरू करते हैं एक टेस्टी एंड हेल्दी मौनिंग ब्रिक्वास्ट को बनाना और साथ मेरी एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज डियर आप वीडियो को स्किप करके नहीं देखें वीडियो पूरा इन तक देखें आपको बहुत ही अच्छा लेगा चलिए बनाते हैं वर्निंग ब्रिक्वास्ट इंस्टेंट बोहा सबसे पहले हमें क्या करना है हमें बोहा ले लेना है आपको जितनी भी क्वांटिटी क्या चाहिए आप उससे कॉडिंग ले सकते हैं बट मैं यहाँ पर वन बॉल तीन पूहा ले रही हूं तीन पूहा जो होता है उससे बेस्ट बाद अच्छा आता है पूहा को न धो लेना है उसके बाद जो पानी है उससी ड्रेन कर देना है इससे पूहा सॉफ्ट हो जाता है उसके बाद मैं क्या कर रही हूं मैंने कराही को गरम कर लिया है और जब कराही कर गरम हो जाए उसके बाद हमें मस्टर्ड ओयल डालना है मस्टर्ड ओयल जादा न और अभी जो यह दिख रहा है यह है फ्रिस्स करी लीव्स करी लिव्स डालने से बोहा का टेस्ट बहुत अचा आता है साथ के जाथ करी लिव्स जो है न वह रिए भी बहुत अचा होता है इसके बाद मैं डाल रही हूँ स्टिर करना है और तब तक स्टिर करना है जब तक कि ये ब्राउन नहीं हो जाते हैं ये बहुत इंस्टेंट प्रिक्वास्ट है आप इसे आसानी से बना सकते हैं साथ के साथ ये टेस्टी ज़ेख है अभी में डाल रहे हूं फाइली छॉप्ट ग्रीन चिली इस डाल दिया है इसके बाद हमें सबी चीजों को अच्छे से मिला देना है फ्लेम को मीटियम रखना है नहीं तो ओनियंस जो है वो बर्न हो जाएंगे इसके बाद मैं डाल रही हूँ वन टीस्पून हल्दी पॉडर देन मैंने डाला है हलका सा रेड चिली पॉडर क्योंकि मैंने पहले ही चॉप्ड ग्रीन चिली यूज कर रखी थी तो पुहा जो है ज्यादा तिखा नहीं बने इसलिए मैंने हलका सा रेड चिली पॉडर यूज किया है तब इस जो कच्छे से मिला देना है और मैंने जो पानी था उसे ड्रेन कर दिया है वारे पुहे त्यार है इसके बाद हमें पुहा को डाल देना है और जेंटली ही मिक्स करना है क्योंकि पुहा जो है वो थीन वाला है और पानी डाला था मैंने तो वो सॉफ्ट हो चुके है अगर आप ज्यादे आप प्रेसर के साथ मेस्ट करेंगे स्टिर करेंगे तो वो मेस्ट हो जाएंगे इसलिए हमें जेंटली ही हलके हाथों से सबी चीजों को अच्छे से मिला देना है देहान रहें अभी भी जो फ्लेम है वो मेडियम ही रखना है और सबी चीजों को जेंटली ही मिला लेना है देखते ही देखते बहुत ही आसानी से बहुत ही कम इंग्रिडियिंट्स को यूज़ करके जो मोनिंग ड्रेक्वास्ट है ना बन जाता है और ज्यादा कुछ दाम बहुत आसानी से बन जाता है अब प्लीज इस रेसिपी को ड्राय जरूर करें इसके बाद मैं डाल रही हूं तो आपके टीस्ट पर डिपेंट करता आपको जितना डालना है अब जैसा पसंद करते हैं अब अच्छे से मिला दें और देखती देखती हमारा जो पुहा है न वो अल्मूस्ट टन है अब देख रहे हैं यह देखने से कितना टेमटिंग माउथ वाटरिंग लग रहा है बस अब और कुछ नहीं करना है हमें फ्लेम को अफ करना है हमारा पुहा बन करते हैं बस हल्की सी गार्निसिंग हमें और करनी है इसे सर्व करने से पहले चलिए इसे प्रेट में मैंने डाल दिया है अब इसे हल्की सी और गार्निसिंग करते हैं जिससे कि इसका टेस्ट जो है न आपको अगर नहीं पसंद है आप नहीं में डाल सकते हैं बट एक बार डाल करके टेस्ट केज़े पसंद आएगा इसके बाद मैं मिक्स्चर स्प्रेंकल कर रहे हूँ जो भी मिक्स्चर आपके घर में है आप डाले उससे बहुत ही क्रंची टेस्ट आएगा इसके बाद मैं डाल रही हूँ सेव यह सब जितनी भी चीज़े है ना यह में पास थी इसलिए मैं डाल रही हूँ यह optional है otherwise आप प्लीन पुहा मैंने सब बनाया था वो भी ट्राइ कर सकता है बहुत अच्छी लगती है इसके बाद मैं हलका सा lemon squeeze कर रही हूँ जिससे कि इसका टेस्ट और mouth watering हो जाए हमारा चटपटा सा पुहा बन करते यार है मैंने simplicity के साथ बताया है I hope आपको वीडियो अच्छा लगेगा और अच्छा लगे तो please मैं इस वीडियो को like करें, share करें and my channel keep simple live better को subscribe करें, thank you so much